इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आप सभी को बताया था कि आप अपनी Bank पासबुक को अपने मोबाइल फ़ोन पर कैसे देख पाएंगे। उस वीडियो में आप सभी के बहुत सारे कमेंट आए जिसमें आप सभी ने पूछा था कि हमारे पास में Bank की जो कस्टमर आईडी या सी I F number नहीं है तो हम कैसे अपने आप को Bank की एप्लीकेशन में रजिस्टर करें। तो Bank की एप्लीकेशन में रजिस्टर होने का कोई भी दूसरा शॉर्टकट नहीं है, आपको अपनी पासबुक पर देख लेना है, Bank की कस्टमर आईडी या सी I F number मिल जाता है। अगर आपके पास में नहीं है तो एक बार आप Bank में जा करके वहां से कस्टमर आईडी ले सकते हैं और उसके बाद में आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा तरीका लेके आया हूं जिससे आप अपने अकाउंट के बैलेंस को चेक कर पाएंगे, जिसके लिए आपको Bank की एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं। आपके पास में चाहे चार अकाउंट हो चाहे पांच अकाउंट हो, उससे कोई भी मतलब नहीं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जान लेते हैं कैसे हम अपने Bank account के बैलेंस को चेक कर पाएंगे, चाहे आपका किसी भी Bank में अकाउंट क्यों ना हो। तो जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करेगा। सभी तरह के बैंकों के बैलेंस को जानने के लिए आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है और यहाँ पर लिख देना है, आपको लिख देना है bank balance और सर्च के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और सर्च करने के बाद में आपके सामने तीसरी जो एप्लीकेशन आएगी, इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। यह एक ऐसी एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप सभी तरह के बैंकों के बैलेंस को एक ही एप्लीकेशन के माध्यम से चेक कर सकते हैं। आपको हर Bank के लिए अलग अलग एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। तो यह कैसे काम करता है, इसके लिए आपको सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। तो ओपन करने के बाद में आपके सामने Bank की लिस्ट आ जाती है। आप देखेंगे बहुत ही लंबी लिस्ट है, सभी तरह के बैंकों का बैलेंस आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जितने भी इंडिया में Bank है सभी मिल जाते हैं और तो और यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का भी बैलेंस आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा ग्रामीण Bank भी इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर आपको अपनी Bank का बैलेंस को चेक करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको इस लिस्ट में से अपनी Bank को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपको लिस्ट में खोजने में दिक्कत हो तो यहाँ पर खोजे के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको अपनी Bank का नेम टाइप कर देना है। तो यहाँ पर हमने आई सी आई सी आई Bank को सर्च किया है, हमारे सामने आ चुका है, इस पर हमें टैप कर देना है और आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको ब्लू कलर का ऑप्शन मिला है जहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि आप अपने बैलेंस को चेक करना चाहते हैं तो इस पर टैप करें। और साथ ही में यहाँ पर आपको अपने नज़दीक के ए टी एम वगैरह के बारे में भी इंफॉर्मेशन मिल जाती है, तो यहाँ पर आकर के इनका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम bank balance के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हमें बैलेंस को चेक करने के लिए पहले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर हमें स्टेटमेंट देखना है तो हमें सेकंड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो हम अभी bank balance check करने वाले हैं तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करते ही आपके सामने डायलर ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको अपनी Bank में कॉल करनी है, जो भी नंबर आपका Bank में लगा हुआ है। तो आपको क्या करना है, उस नंबर पर क्लिक कर और ऐसे कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको लिख करके आ रहा है कि आपका बैलेंस एस एम एस के माध्यम से आपको सूचित किया जाएगा।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे पास में Bank की तरफ से एक एस एम एस आ चुका है जिस पर हमारा बैलेंस हमको दिखाया जा रहा है। तो इस तरीके से आप बैलेंस को चेक कर सकते हैं। अब चलिए हम किसी दूसरी Bank के बैलेंस को चेक करते हैं। तो यहाँ पर आने के बाद में हम किसी दूसरी Bank को सेलेक्ट कर देते हैं, जैसे पी एन बी का हम बैलेंस चेक करते हैं और इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं और bank balance check करें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और जो भी नंबर रजिस्टर्ड है उस नंबर पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको मैसेज बताया जाता है कि थोड़ा सा समय लग सकता है पाँच मिनट तक का Bank को एस एम एस आपके मोबाइल पर भेजने में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमें Bank की तरफ से एस एम एस मिल चुका है। तो इस तरीके से आप किसी भी Bank का बैलेंस को बड़े ही आसान तरीके से चेक कर सकते हैं। यह एप्लीकेशन थर्ड पार्टी डेवलपर के द्वारा बनाई गई या किसी Bank की एप्लीकेशन नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको फैसिलिटी मिल जाती है। आपको यहाँ पर केवल कॉन्टैक्ट नंबर जो Bank का होता है वह प्रोवाइड किया जाता है जिससे आप कॉल कर पाते हैं। तो यहाँ पर आप इरिटेट हो सकते हैं, इस एप्लीकेशन में थोड़ा सा एड्स देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर बैलेंस चेक करने की फैसिलिटी मिल जाती है। तो आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। तो मिलते हैं अपने नए किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।